कुल्फी कुमार बाजेवाला के फैंस के लिए बुरी खबर आई है जल्द बंद होने जा रहा है ये शो जी हाँ, शो कुल्फी कुमार बाजेवाला स्टापलस के मोस्ट पॉपलर शोज में से एक है लेकिन अब ताजा मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ये शो जल्द कुछी दिनों के बाद बंद हो जाएगा रिपोर्ट्स के मताबिक शो का आखरी एपिसोड साथ फरवरी को टेलिकास्ट होगा वर आपको बता दियें कि शो कुलफी कुमार बाजेवाला को शुरूआत से ही काफी पसंद किया जाता है कि बदलने को पड़े जटके के तोर पर अब देखा जा रहा है और अब इसी बज़े से मेकर्स शोग को बंद करने का फैसला कर चुके हैं हाला कि इस बात की फिलहाल ओफिशल एनाउंस्मेंट नहीं हुई है लेकिन माना जा रहा है कि मेकर्स ने अपनी पूरी टीम को इस बात को लेकर अल्टिमेटम दे दिया है और अब शोग के क्रियेटिब्स शोग की हैपी एंडिंग ट्राक पर काम शुरू कर चुके हैं वहला आपको बता दें कि ये शोग 18 मार्च 2018 को लांच हुआ था यानि करीबन दो साल पहले ये शोग शुरू हुआ और तब से लेकर आज तक दर्शकों की ओर से शोग को अच्छा रिस्पॉंस ही मिला है पिछले दिनों शोग में लीब को लेकर खबरे आई थी ऐसी खबर आई थी कि आक्टर मोहित मलिक ने ये शोग छोड़ दिया है हाला कि बाद में उन्होंने ये कन्फर्म किया कि वो शोड़ नहीं रहे अब खबरों की माने तो शोग के मेकर्स और आक्टर्स शोग के टाइम में हुए इस फेर बदल से खुश नहीं क्योंकि इस बात का असर शोग के टी आर पी पर पड़ रहा है और इसलिए अब कहा जा रहा है कि मेकर्स इस शोग को बंद करने का फैसला कर चुके है अब कुल्फी कुमार बाजे वाला ओफियर होगा या नहीं ये तो कुछ तिनों में ही साफ हो जाएगा लेकिन अगर वाकई शोग के ओफियर होने की ये खबर सची है तो ऐसे में फैस का दिल जरूर टूर जाएगा क्योंकि कुल्फी और उसके पापा सिकंदर की जोड़ी फैस को खूब पसंद आती है अब अगर आप भी शोग के फैस हैं तो आपका इस खबर पर क्या ही रियाक्शन कमेंट बॉक्स में जरूर दें